नमस्कार विद्यार्थी मित्रो, मुराकेस बादानी आपनू हार्दिक स्वागत करूछूू। आपना आज यूटूब चैनल विरातन पॉलेटेकनिक मा तमे निहाडी रहाचो डिप्लो मा फिप्थ सेमिस्टर इलेक्ट्रिकल मा आउतो डबल्यू एसीसी सबजेक्ट वाइरिंग, एस्टिमेटिंग, कोस्टिंग, एन कॉंट्राक्टिंग लेक्चर सीरीज निहाडी रहाचो पार्ट फाइव। पार्ट वन थी करियाने पार्ट फोर निहांदर आपने निहाडी हूं के चेप्टर वन मा आउता बहुच बेजिक टोपिक जेवी रिते वाइरों कया कया प्रकार ना होई छे वाइरिंग कई-कई रिते करी सकीये छे तेनी बद्धी पद्धतियों वीसे निहाडी हूं कई पद्धती सारी छे केना मा साना कई पद्धती मा केवा गुणधर मो रहेला छे एना कया एडवांटेजिस छे तेना वीसे आपड़े संपूर्णा माईती लेधी आ पांचमो पाट जोता पहला पाट वन थी पाट फोर सुधी जोवानू भूलता नहीं नहीं तर तमने पाट फाइव नी अंदर थोड़िक समझवा मा तकलिप पड़ से तो हजीपन जो वीडियो ना निहाड़ा होए तो पार्ट वन थी पार्ट फौर ने निहाडवानु भूलता नहीं मित्रों सरुआत कर सू आपने इलेक्ट्रिकल वाइरिंग मा वपराती ऐसेसरीज अने तेना स्पैसिफिकेसन वी से असेसरीज अने स्पैसिफिकेसन एना मां पेली बात करिए के ऐसेसरीज एसेसरीज एकले के सूँ दरोग आपने का लाइट फिटिंग कर भी छे तो सप्लाई आपयो और लाइट ने चालू करी इनी वच्चे आओती तमाम सामगरियों जे छे बराबर एबदी इनी एसेसरीज छे और इसेसरीज जे उप्योग करवानों छे ते ना केवा केवा स्पेसिफिकेसें से पेसिफिकेसें एकलेना रेटिंग से कराण छे, वोल्टेज छे केवु हो जोई बराबर छे इना भी से अपने संपूरोण चर्चा खरी से तो पहला आपने बात कर PRIis ए के रेटिंग नी बात करिया तो आपने जनरल वाद करता हो इने को फ्रीज मा लागे तेवी मोटी स्वीच आपो कादो ना नी स्वीच आपो हकीकतमा टेकनिकल स्पेसिफिकेशन सुखे छे के आतो थोड़ाक वर्सो पहलानी वाद छे आतो पांच एमपियर ने 10 एमपियर यें वाद थाती के पांच एमपियर नी स्वीच आपो तसंपियर नी श्वीच आपो ये वी वाद थातीती तो आतस्यार इनना पंच Hemet seventeen और पांच नी जगे है 6 EMP आनने 10 जगे है 16 EMP आपने आपना घरनी वाइरिंग माटे जो वात करी हैं, तो 6 एंपियर आने 16 एंपियर आप बनने नो बहुड़ा परमाण माँ उप्योग थासे, इन्हा सीवाई नी एटलो बदो इंपोटन्स नथी, स्वीच माटे नी वात करी हैं, तो स्पेसियली, बराबर जे, कांके जो, फोर एक्जांपल वात करी हैं, आपने ट्यूब लाइट के पंखो चला हो छे, तो 6 एंपियर नी स्वीच चाले, पन जारे आपने फ्रीज नू कनेक्सान, एर कनिशनिंग नू कनेक्सान करूँ, जो तो मीनीमम 16 एंपियर नी आपने जरूर पढ़ से, एना उपर, जारे प 32 एंपियर, 20 एंपियर, एवा अलग-अलग एंपियर, एंपियर ना रेटिंग नी स्वीच हो तियां वपराती होई छे, बराबर छे, एले रेटिंग नो तमने ख्याला भी गयो हो से, के करंट, एटले के, जे स्वीच नो आपड़े उपियो करी रहा ची हैं, तेना माथी क तो कि दुमीत्रों में, 10 एंपियर नो करंट, जो कोई एक जगिया ही थी, पसार थवा नो होई, और ए जगिया आपने स्वीच राखवी छे, स्वीच नो मतलब के, ओन ओफ करूँ छे, कंट्रोलिंग करूँ छे, तो मिनीमम त्यां, सोड एंपियर नी स्वीच राखे एल्ले जो रेटिंग नी वाद करी तो पहला तो आभी क्यों करंट ना रेटिंग उपर थी, और बीजू आवेचे एनू, वोल्टेज रेटिंग, तो जो आपड़ा घर नी वाद करी हैं, तो किटला वोल्टेज होए आपड़ा घर मां, बस सोने 30 वोल्टेज, और जो केवी, 33 केवी, 132 केवी, 66 केवी, एम अलग-अलग रेटिंग प्रमाने ना सब्टेशन मां, त्यां स्वीचिंग डिवाइस इस नो उप्योग थतव होई छे, हबे, आज जी ऐसेसरीज छे, तेनू वर्गी करन आपड़े कर सू, क्लासिफिकेशन ओफ ऐसेसरीज, बराबर कई जगिया इने फिटिंग करियां छे, धारों के इने दीवाल उपर फिटिंग करवाना छे, दीवाल नी अंदर नी बजू फिटिंग करवाना छे, पासी बिजो छे के उप्योग, तो इनो उप्योग आपनने कही रिदे करवो छे, इना उपर इनो प्रकार बने छे, तो ब्ये प्रकार ना वर्गी करण भी से आपड़े बने इसूं। तेमा थी पहलू वर्गी करण जे छे माउंटिंग ना प्रकार है। तो एनी बात करियां आपड़े। माउंटिंग इतले के में तमने बात करिये भी रिदें। बेसाड़ वो कोई जग्या उपर बराबर फिटिंग करवी। माउंटिंग प्रकार नुझे वर्गी करन जोही हुना पड़े। इना पण डीटेल मा भाग होचे। तो एनौ पहलो जबाग चे के अप्योग ना प्रमाने। उप्योग अलग अलग करवी आपण तो कई के रिते करी सक्सों। बराबर छे, तो अवे नों उप्योग नी बात करी हैं, तो उप्योग controlling accessories, इतले controlling करूँ हो है आपने, के एक motor चालू छे तो इनों आपने controlling दारों के करूँ है, यह भी बात आए छे, धारों के fan चला हो छे नों regulator नों आपने control करी हैं, यह भी रिते, भी जो छे holding accessories, इतले के hold क आपने जे बात करी हैं, यह भी जाए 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 और इस माउंद करऊंचेतहिस प्रकारे 2 प्रकारे अउप्योग धायएचे तो अंटरोलीग भधी कर कई पड्रु कुर्पैके यह ना प्ने देट एसी देटेशकेर्यू बंद करवी छे, फ्रीज चालू बंद करवू छे, आप बद दया ने सु केश हूं, आपड़े, कंट्रोलिंग केश हूं, तो एना माटे वप्राती स्वीच हो, तो पेली स्वीच दरो के सिंगल पोल, वन वे स्वीच छे, आपड़ा घर नी अंदर, जे पंखो के ट्यूबला चालू करवा माटे वप्राय छे, तीया प्रका नी स्वीच छे, आपड़ा जे अंदर, जे प्रका ना ब्ये प्रका ना ब्ये पोइट आउता हाँ से, एक जग्या यह थी लाइन इंकमिंग थती हो, बीजी बाजवेने स्वीच हो, और अइना यह थी यह आणी आउट गोइ बड़ाबर, जेहां सिंगल पॉल छे अने इंहो थो पन करें, एक जग्या भाजू छे एक जग्या एक पॉल, आने एक जग्या रूएनो थे शिंगल पॉल स्वीच तरीगे वड़ख। आप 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 गया तो यहनू connection कंप्लेट हासे आभी स्वीचों नो उप्योग वधारे पड़तो आपड़े बेडरूम मा थातो होई के क्यार एक बेडरूम मा थी आपड़े एंटर थाई है त्यारे एक लेंपने चालू करियें छिए आने एज लेंपने आपड़े बेड पासे जहीने पाचो ओफ करी सकीयें छिए बीजू जो उदारन आपड़े समझीयें तो जैरे दादराम आपड़े सीडियो मा चड़ता होईयें त्यारे नीचे थी लेंपने ओन करीयें उपर जहीने एज लेंपने पाचो आपड़े ओफ करी सकीयें ते माचे स्वीच व अपराये छे ते टुवे स्वीच छे आने बेल अलग अलग प्रकानी स्वीच हो छे पाची धबल पोल आयन क्लीड़े ट सुीच आइन कुलेडेट एड़े है कि आइन नी आखु बोक्स हुय और डबल पोल हुय चे थेKि बे says, दलग आपण ये थ्रो करेलो ह gemaakt ग्राबर, कि श्केतरो है रीते, डबल पॉल चे और एक बजुए थ्रो करेलो है। एभी रीते थ्रिपल पोल पन होई सकेचे, बराबर आधार क्या हम थ्राण पोल करना किया तो सै दिफल पोल डेगी, आभी रीते क्या रता हुँ मेख सिंगल पोल स्वीच आम अलग-अलग प्रकानी स्वीचों होई सके चे बराबर चे जेनी आपड़े विस्त्रूत चर्चा करी समात्यारे तो सिंगल पॉल वन वे स्वीच नी वाद करी है तो ए वाइनिंग आपड़े में वाद करी कि आनो उप्योग साना माटे थाए चे तो आपड़ा फेन, ट्यूबलेट ए चे लाओ माटे एला डोमेस्टिक सादमों एनो रेटिंग जे छे थे के तलू जे पांच एमपियर न होई चे बराबर सिंगल पॉल वन वे स्वीच पाची सिंगल पॉल टू वे स्वीच एनो उप्योग में तम ने कीदो दादरा नी अंदर के बेडरूम नी वाइरिंग नी अंदर उप्योग थाए चे अने एना एमपियर पण 5 एमपियर होई चे वेधारे पड़तो रेटिंग एना 5 एमपियर न होई चे intermediate switch नी में तमने वाद करिया वी रिते येना connection बे प्रकारे थाये छे एक आजे चे आवी रिते link मारी ने चार point ने आवी रिते cross link मारी ने अम बे प्रकारे आपणे करी सकीये छे बराबा छे आनो उप्यो क्या थाये जे गितारो के तमारे एक लेंप छे आपड़ो आ लेंप ने आपणे बे करता वधारे जगिया ये ओपरेट करवो छे आ लेंप ने आपणे बे थी वधारे जगिया ये ओपरेट करवो होए त्यारे intermediate switch ने उप्यो थाये छे बराबा छे तो लेंप नी के अभी बाद थाती होए आपड़ो ने बे आपड़ो परेट लेंप लेंप ने आपड़ो थाये जगिया जगिया जो ओपरेट करवो होए तो intermediate switch ने बद्दत्या आपड़े करी सकी है पूस बटन टाइप switch आपड़े पूस करी है ने दबाए जाए बिरी ते बराबार पची पूल है एक खेच भाण होए अने होँ तमने जो description आप होँ तो आप अब अब भदे श्वीचों वीसे ने तमने figure होँ अतिया बतावी दे हो छो अने खास तमें ध्यान राग जो के डबल पोल आयन क्लिड़ेट स्विच गे होए जा आयन क्लिड़ेट जे स्विच हो आवे जाने बद्धी वधारे एंपियर ना रेटिंग माते होए जाले के मोर देन 15 एंपियर रेटिंग होए तिया न उप्योग था तो होए खैसे मोट बद्धी छोँँवा जाले कीनिग क्लिड लेके खेंच मुणूँ फक्त एम पूछो मौई के फूल स्वीच फूल स्वीच तो आहीया तम्य जो इसे कोच होए पूल स्वीच छे आज स्वीच नो उप्योग छे जेए वॉलफ मौई चे वॉल फेन नी अंदर आपने तमने ख्याल होए तो दोरी वड़े आपने खेंची है ची है अने इना माँ फेन नी स्पीड रेगूलेट थती होए चे यह लेके इस सिलिंग नी अंदर इनो उप्योग थत होए चे हवे जो बीजी बात करें आपने आयन क्लेडेड स्वीच नी वराबर छे फिगर उपर तमें नियाड ही सको चो आयन क्लेडेड स्वीच पाचे है आपने पाज आइन क्लेडेड अप्र नीफ्रीन उप्योग थताए चे बराबर आपने आ आयन क्लेडेड स्वीच मास से लिच Powell प्योग मो contractors are here पाचे अपने आज्श स्क्रीन उपर आवी चे चसूं triple power iron credit एलेके 3 पोल हो से इना पजी चेनी holding accessories चे holding accessories चेनी hold मां के हूँ lamp नू holder चे fluorescent lamp नू holder चे starter चे बराब अलग लग परकाना holders होई सके चे lamp holder नी बात करी है तो lamp holder घणा परकाना होई चे बराब बले तम ने जितला याद रे तुमारा प्रेक्टिकल नुवेज माटे याद राग जो जिया त्यारे उप्योग थाई रहोचे इना भी से पनू तम ने वाही थी आपीस लेंप होल्डर छे ने इनी जो रेटिंग नी बात करी हैं अब दहा रिपर्टोस होए कि लेंप अपने त्या होल्ड करवानो छे बराबर लेंप ने आपने बेसाड़ वानो छे यह लेंप ना रेटिंग से ना महोए पाच या वोट माहोई जे तो अब दहा वोट उपर आउता हुए 100V, 200V, 300V आव प्रकान यहना लेंप फोल्डर नी केपसिटी होई चे बराबर हावे जो बाद करिएं तुसो जे बोयनेत केप टाइप स्कुरू प्रकानू एडिसन स्कुरू प्रकानू उन्हे गोली येथ स्कुरू प्रकानू होई चे स्क्रू प्रकार ये लेकिये वो, कि लेंप ने आपने स्क्रू वाड़े फिट करियें, हूँ तमने पाच्चो मीत्रो ये आपना गुगल उपर लई जाऊँ छूँ आन्ने लेंप होल्डर ना अलग-अलग प्रकार हो भी से आपने तमने जणाऊं छूँ चलो मित्रो तम्हें नियाड़ी साचो टाइपस ओफ लेंप होल्डर अहीं तम्हें जोई सको छो कि आपने स्क्रू टाइप होल्डर छे ये बराबर छे नोर्माल होल्डर्स छे आइंगल टाइप होल्डर छे श्ट्रेट होल्डर छे आम अलग-अलग प्रकार ना होल्डर्स अलग अलग प्रकाना, pendant holder चे थारो कि साधा holder वोई pendant holder चे जहरे आपने कोई extension करवान हुआ ते आपने आपने साधा holder न उप्योग करता हुई ची जहने pendant holder पन के वाम आवे चे screw type न जे lamp होई चे एना माटे जो hold करूँ धारो कि आ screw type न लेंप चे एने hold करूँ तो आभी रितनो screw type न उप्योग था तो होई चे पची फ्लूरोसेंट जे बात था है जे फ्लूरोसेंट ये लेके tube light चे एने फ्लूरोसेंट के वाए पची CFL लेंप चे CFL लेंप तमने लेंप घ्याला है जे एने जे hold करुण लेंप आभी द हरावे चे चे ने बात है चे CFL लेथ फ्लूरोसेंट लेंप छे ले फ्लूरोसेंट लेंप ज्लूरोसेंट लेंप यो Ärने hold करूआँ माते लेंप एनन cow अधेज़ाउ अक्योरी वेपर लेपावे छे सक्वें म्युद्नलू अंदर अंतर अवा-सीरामीक प्रकान शुल्डर शनो किर स्थया किस्प्रेणी अभ अचर्च अंधर अंधर हम फिक प्रकाना भॉंडर शे इना अलग अलग नाम उपर थी इनो छठ में तरो, अब एक आप वीडियो जो जो, स्क्रीन ऊपर तम एक जो जो, ग्रती ऑन नम जी आप रहा था, य… बद्य-बदा नाम आप ही जेसे थी एंबर, ऐना थीहरी मा जोए हा था, क्रू एप केप का शरी सर्कूंण की एप क क्ला माटे, पची एडिसन स्क्रू टाइप, बोयोनेट टाइप आने स्मोल बोयोनेट टाइप बोयोनेट टाइप एटले के वो आपने नोर्मल जे आपड़ा घर नी अंदर जे वापरता होई जे एनी बात थाएचे बराबर आवा अलग-अलग प्रकाना लेंप होल्डर सावे छे जीनिया वीसे आपने गूगल मा तमे सर्च करीने बधारे माही दी लई सको छो जेतली मीनिममम रिक्वार्मेंट छे एटली आपड़ा त्यारे समझी लिदी छे हम अलग-अलग प्रकाना लेंप होल्डर सासे जे मा आपड़े वाद करिये वीरी तया पेंडेंट होल्डर, बेटन होल्डर, एंगल होल्डर जे आपड़े जो एन आगर सेमें एज बदा नाम छे यहाने बहुज़ गोखवानी जरू नथी, प्रैक्टिकल यूस माटे जे उप्योगी होई होल्डर एन्हे तमें याद राख जो, अवी घणी प्रकानी एसेसरीज छे के जिन्नों तमने याद राखवा माटे छे बराबर जे, लेंप होल्डर ना स्पेसिफिकेशन जो बात करी हैं, तो लेंप होल्डर नो मटीरियल सानू बने लो छे अने कलर सानू खे लेंप होल्डर ने पकड़वानी रीते, आपने दारो के केम स्कुरू टाइप होए छे, होल्ड टाइप होए छे, बराबर एनो होजे, माउंटिंग नो प्राकार, माउंटिंग कही रीते करवानों छे, करंट केटला रेटिंग नो छे, वोल्टेज, केटला वोल्टेज थी वोल्टेज माटे बनेल हो छे अम अलग-अलग, जारो के करंट रेटिंग ने आपड़े बात करी तो हाई प्रेसराइजड मर्क्यूरी वैपर लेंप हो तो एना पची करंट रेटिंग अलग आवे वोल्टेज रेटिंग पर थोड़ा गणा बदली सके छे तो आम बद्दा होल्डिंग एसेसरी जो जिटली पन छे लेंप होल्डर नी ए आप पांच अलग-अलग भागो थी डिवैट जा सेना स्पेसिफिकेसन बराबर कया-कया तो मटीरियल आने कलर, लेंप पकड़वानी रीत, मांटिंग नो प्रकार, करंट अने वोल्टेज, हवे नेक्ष्ट एसेसरीज जो सु थे सलामाती माटे नी एसेसरीज सलामाती माटे एटले के आपड़े फ्यूस छे MCB छे, आब दो, बराबर चे तेना माना अटली एसेसरीज जो नो उप्योग थाए जे ये बद्धी एसेसरीज भी सेमों तमने सांती थी तियारे वीडियो उपा तमने बतावी देश ये आपड़े गूगल सर्च कर सूँ बराबर चे, कानकि आपड़े आपड़े फिगर दोरी ने तमने समझावी नथी सकतो येटले आपड़े फिगर उपार जाहिशो और स्वारी गूगल उपार जाहिशो बेलो चे, किटिकेट प्रकार नो फ्यूज किटिकेट प्रकार नो जे फ्यूज छे ने मिद्रो ए फ्यूज आपणने आपणा घर नी अंदर बधारे पड़तो पेला उप्योग धतो होतो सिरामिक नो बनेलो होए छे बराबर चे स्क्रीन उपर तमें जोई सको छो हो त्यारे किटकेट प्रकानो फ्यूज ख्याल पड़ी गयो से फ्यूज जोताज बराबर चे किटकेट प्रकानो फ्यूज छे नाना स्केल मा पणा त्यार उप्योग थाईरी हो छे बटन नी अंदर यूज थाए छे आनि आपणा घर नू जे मेन एनरजी मीटर हो छे तेना तरह तरह जा आप्रकानो फ्यूज लागेल हो छे बराबर चे किटकेट प्रकानो फ्यूज जोईली दो मीतरो ध्यान थी जो जो कोई डाउट ना रहो जोई है अने माजे करंट वहन थतू ये वायर आज गिया उप्योग थाई छे बराबर आज गिया लागेल हो छे करंट नो वायर पची छे आयरन क्लेड फ्यूज कट आउट बराबर आयरन क्लेड नी बात करिया आपड़े आयरन क्लेड फ्यूज आपड़े जे आगर आयरन क्लेड एट बोक्स जोई हूँने से एज प्रकान हो जे बराबर जे आयरन क्लेड एट जे फ्यूज आनी अंदर इन बिल्ड थी जाएचे, भीजु काईच फरक ना थी एना पची छे, cartridge type fuse छे cartridge fuse cartridge एट लेके आखो एक container हो छे एनी अंदर direct fit करूँ, बराबर छे एनी ता में figures नियाड़ो, आज ये fuse छे इने directly आपड़े fit करी सकीयाँ छे आणे bottle type fuse पन केवाम आवे छे बराबर, जिने अंदर बच्चे spring छे त्याहाँ थी N1 थत हुए आप रकाना fuse छे, electronics equipment मन 9 ampere माटे उप्योग थाए छे आज ये तमने देखाए छे figure उपर आ वधर ये ampere connect माटे उप्योग थत हुए बराबर आ bottle type fuse छे नोर्मल cartridge type छे बने हम cartridge type है छे पना ने bottle type ने glass type पन केवाम आवे छे 2 ampere थी 1 अने 2 ampere माटे आव आप रकाना उप्योग थत हुए जिने वधर ये ampere नी बात आउती हुए 15 ampere, 50 ampere तो इनी अंदर आप रकानो cartridge type fuse होप रहे छे आना पछी आवे छे ने एनी टाइप्स छे HRC fuse जो ही सको जो HRC fuse जिननो नाम छे High Rupturing Capacity Fuse HRC fuse आजे वधर ये ampere नी जरूरत होए ये जगिया ये नो उप्योग थत होए HRC fuse नो जिननो पूरु नाम छे High Rupturing Capacity Fuse बराबर छे तमें जिया फीगर मां जोई रहा छो ए छे थोड़े क्नेट नी प्रब्लम थे रही छे मित्रो जिया वधर ये ampere नी जरूरत होए त्या आप रकाना fuse नो उप्योग थत होए छे बस आज फीगर मां तमें जोई रहा छो ने आ HRC fuse चे बराबर नोर्माल आनी अंदर जे अभी रिते घना बदा फ्यूज नो उप्योग अलग अलग रिते इनो था ही रही हो छे पड़ी फिगर्स आपने नहीं हाडे ली थी छे अलग थी नहीं हाडवाने जरूर न थी एना पशी नेक्स्ट टोपिक छे आउटलेट एसेसरीज छे बराबर आउटलेट एसेसरीज आउटलेट एसेसरीज नी जो वात करिया आपड़े तो जे वे ने अगडु लागे चे टोपिन ध्रीपिन आपने अलग अलग बात करता होए होए लिए तोपिन नोपन होए छे आप ये लिए लिए टोपिन होए जहां फेज ने न्यूटल नी एसेसरीज होए खाली ये न ममा भी यू प्यूग नहीं तो होे, जो पांच एमपियर ने 15 एम्पियर आम बन्ने माँड़े, जो न भी मेंफ़नि बात करीए तो ये 6 एमपियर औने 16 एमपियर आनि अंधर ये बजर मां अविलेबल चे, आज ये मां आ आउट्छ burnt the टीवी छे, फ्रीज छे, इस्त्री छे, आब दा जे उपकरणों छे, इचलावा माटे जे आपड़े प्लग नी अंदर कनेक्शन करियां छे, तेनी अंदर अत्यारे उप्योग थारी हो छे, बड़ाबर छे, चनरल ऐसे सरीज नी जो बात करियां, तो सिलिंग रोज, अडेप पर छे, फेन के ट्यूबलेट नू कनेक्शन जो कर्वो हो है आपणने, तो एना माटे जे, एसेसरीज वपर है छे, तेनी बात थाए छे, बहुत सिंपल छे, गणी वकद आपने नाम अजानी लागतू है, तमे जे फीगर माँ जो ही रहा चो ते, आने सिलिंग रोज के वा आने सिलिंग रोज के वाँ आपए छे, इना पची जे एडप्टर, एडप्टर नो तो मतलब तमने खबर अच्छे के आपने जे कोई चार्जिंग ना प्लग माटे के एडप्टर राखी है छे जे नाम एक्स्टेंसन आपता होई है छे है, डिस्टिबिशन बोड एटले आपड़े जे लाइट फेन माटे नो आखो एक बोड होए छे, आ बोड नी अंदर गणी बदी स्वीचो होई, आने रेग्यूलेटर होई, ए बदू आभी जे जे डिस्टिबिशन बोड के वाए, इस तरी ना कनेक्टर, एडले के त्रण पीन वाड़ू जे आखो कनेक्ट आपने अंदर उतर स्वीचो होई, आपने कईव इंपोर्टन चे, कईव इंपोर्टन ना थी, कांगे एक्जाम ओरियंटेट तमारे आ सब्जेक माँ वधर इविचारवानू चे, आजे छे बदाई वूड ना बनेला बोड होए, इना माटी नी वाद चे, अत्यारे तो ज अत्यारे तो प्लास्टिक ना सउथी बदारे पड़ तो उप्योग थाई रहो चे, पर जनरलोज माटे याद राख हो होए, तो आब अधी लंबाई आने नी पोड़ाई चे, के केटला केटला ना बोक्स अवेलेबल होए चे, आके का तमा प्रेटिकल पॉइंट तो मारे आनी कोई जरूरत नहीं पड़े, फिटिंग माटे ना चे, इंडियान स्टंडर्ड चे, बराबर चे, तो सिलिंग रोज थे ही के होए, के 250 वोल्ट माटे आपने सिलिंग रोज नो उप्योग करता होई चे, बराबर, सोरी, 250 वोल्ट सुन्धी नो करता होई चे, य यह जो यह नहीं, बराबर, अने सिलिंग रोज ने के हुझे ऐगा, फ्यक्सिबल कोड नो उप्यो करा होई आपने बाद करी ना, आधरो कि एका सिलिंग को रोज छे, यह एक फेंड लागे लो चे, यह थी आपने वापरी चे, नहीं फ्लेक्सिबल वायर वापरी हैं चे, अने सिलिंग रोज मां, फ्यूज टर्मिनल वापर हो जो यह नहीं, यह आपने जारे स्वीच मां वापरता हो यह, फर सिलिंग रोज मां यह वापर हो तो न थी, सोकेट आउटलेट अने प्लग नी जो वाद करी हैं, तो एना माटे ना इंडियन स्टांडर छे के, जो प्रासमा नोर्मल जे कनेक्सन चे बदा क्या वाऊए, पांच अम्पियर ना वाऊए, जारे एर कनेश नी गरगंटी, फ्रीज, वोटर कूलर, हीटर, आवा जे मुटा-मुटा उपकरनो जे छे, त्या मिनीमम पंदर अम्पियर नू सोकेट आउटलेट राखवानू, बरा हमें सोकेट आउटलेट आपेलो जे, यहनी बाजूनीज, स्वीच माधियनू कनेक्सन आपू जोई है, स्वीच ने हमें सा लाइव वायर साथे जोडवानू, आपने पहला पन वात करी लिछे, में एक नानकड़ो वीडियो पन बना वेलो जे, वाइरिंग माते नो, तमें जोई सको चो के वायरिंग कही री ते करवाम आवे छे तेनो, यहनी अंदर पर में में चर्चा करी ली जे तमने, के आजे स्वीच ने अंदर जे वायर सावे छे, यह बद्दा वायर सम्में सा फेज वायर हुआ जोई है, पर यहां अंतरिक रक्षान नी बात आवे, के mechanical stress अंदर पर पड़े तो अपन टेंशन ना हो जोई है, यहना उपर सूँझे के फ्लोर लेवल थी 200 mm नी ऊपर कोई पन लेवल ने सोकेट ने राखी सकाएचे, यह 200 mm थी वधारे लेवल होए, त्यां जेने राखवानों, अर्थिंग माते 3-pin plug सोकेट नो उप्यो करवानों, आपने बदा जानी एची है, तारो किया सोकेट यहां, एमा एक, बे ने राखवान पॉइंट होचे, थ्री पीन नो, इमा जमनी बाजू हमें साज यह होईचे, ने पॉइंट यह फेज होईचे, डाभी बाजू होईचे, यह निउट्रल होईचे, उपर नो जे वाइर चे आपने अर्थिंग होईचे, जानी अभी रितनो प्यो करवान होचे, अने पावर वाइरिंग मां, सो करानो, मेटल क्लोड स्वीच, और सोकेट आउट्लोट नो, प्यो करानो, यह पावर वाइरिंग अटले एटले के वी, के ब्रकानी तमने वाइरिंग होचे, एक थो हई lightening होएय पर आपर एक केवी छे ये lightening चे lightening इत लेकेखे भी के tube light fan आवा light load लगावा हमाटे और बीजी वाइरिंग जे छे निए इन्य के वाई जे power wiring पावर वाईरिंग ये लेकेखे भी के बहुँ मोटा हूपकर नो चला हुआ है पोटर्स चला भी चे सबमर्सीबल, आपड़ा घरनी, के फ्रीज चला उचे, एर करिशनिंग चला उचे, तो इन ही बात है, इना मा आउटलेट जे नो उप्योग करी चे ने, मेटल क्रेड़ेट स्वीच हो आजो यह, हकीकात मात यारें, मेटल क्रेड़ेट स्वीच नो उप अप्योग करवानों, हम अलग-अलग रही ते आपने लाइटनिंग फिटिंग नो उप्योग करता होई हैंचे, इन्डस्ट्रियल नी जो बात करी हैं, तो लाइटनिंग फिटिंग नी, तो इनी अंदर के हो जे के पाइप, ब्रेकेड, चैन वगे रहे थी टेको आप हो ज के इन्डस्ट्रियल मां स्ट्रेस कोई ना पड़े मिकेनिकल इंजरी ना था, एनू खास ध्यान राखवानों होई हैंचे, एटला माटे बाद थाती होई हैंचे, बची लाइट फिटिंग ना जे भाग जे, लाइट फिटिंग ना भाग तरीके सडगी उठे, ते वो सेड ना भापर हो, बड़ाबर है, अवे अनूम के हुझे के, आपने बात करीने के, आम सडगी जा डैरेक तो इचालेज नी कोई हिसा, एटले फिटिंग जारे आपने करता होई हैंचे, ते आरे खास ध्यान राखे सु के, कोई सडगी उठे वा भाग नो उप्योग आपने ला बरबंद नी बेसे, वायर्स पने अंदर थी, जई नी सिक, बहुत जनरल वस्तो चे, अबधी वस्तो तो एग्जामा पूछाती ना थी तमने, पर जनरल नोलेज नी वस्तो चे के, तामारे खास ध्यान राखवाने चे, बड़ाबर चे, हावे जो आपने बात करीने, तो आ लेंप नी जो बात करीने, गेदार हो कि आपड़ी आ आखी वर्टिकल एक दिवाल चे, आ जमीन नो भाग चे, बड़ाबर सपोज आपने लेंप इहां करने राखे लो चे, आ प्रकास धी एक लेंप राखे लो चे, तो आनू जे डिस्टंस ने मीनिमम ग्राउंड थी कितल नो राखवानू तो 2.5 मीटर नो राखवानू चे, बड़ाबर चे, आने जे फेन अपने अरेंज गरेंच गरेंची ने, इफेन जे ने ना थी आम नीचे आवी जाए धारो कि आवं, ये उना हो जो ये, कांके फेन जो नीचे आओ से ने सपोज आपने या प्रकास नी अं नीचे आवे, इतला माते लेंप जे चे ये 2.5 मीटर जमीन दी ऊपर राखवानू होए चे, बड़ाबर चे, फेन नो रेग्यूलेटर जे चे, खास द्यान दाग जो के फेन नो जे वायर चे ने, इकोपर नो कनेक्शन वाड़ वायर हो जो ये, अने मिनीमम अपने 1 मिनीमम स्क्वेर नो वायर वापर वान हो जे, बड़ाबर चे, अने फेन नी ब्लेड नी बात करों मावे, तो फेन नी उचाई केटली जे, 2.4 मीटर राखेली चे, अकीकत मा प्रेक्टिकल प्रमाने जो लेंप आपडो जे छे, इना थी पन उपर राखवानी आवे चे, ब जारो के सिलिंग आया चे, आने फेन आपड़े आपड़े जारेंज करी दिये जे, तो असो ए एकदम उचू ना हो जो जो एले, आ डिस्टंस जे छे ने, इकेटलू राखवानुचे तो 300 mm ती उचू नी हो जो जो आनू, बराबा 300 mm ती उचू ना हो जो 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 एनू खास जो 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 ज प्लास्टिक ना प्लास्टिक ना कोई या फिटिंग्स हो या फिटिंग्स एना माटे बहु उप्योग थाए चे आनो वायर स्ट्रीपः चे अलग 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 ग्राम अमड़े चे ग्राम थी करीने 725 ग्राम सुधी बराबर जे पची छे मेलेट, मेलेट एकले लाकडानों हथोड़ो होएचे के घनी वखत के हूँ होए के कोई भी सामगरी होएचे आपने डैरेक्ट फटकारी न थी सकता तो एने आ लाकडाना आपने फिटिंग करवानी छे आपने आपने लाकडाना आवेचे जहां भी रिंग होएचे ने रिंग पानों के वामावेचे सीजर अटले के कातर मेजरिंग टेप, मेजरमेंट माटे टेस्ट लेंप टेस्ट लेंप नो मित्रो उपयोग समझी आपडे कोई जग्या फेज नो वायर आवेचे ने न्यूटरल न थी आवतो быть अर्थींग मीद अर्थींग छेक करेंवाटाशे अपने चेक करवाँ होचे कि अर्थींग बराबर छेकर नींग टो टो आर्थींग नो ओवायर छे ना फेज नौ वायर बदा जानो छो, इलेक्ट्रिकल ट्रिलती भीत नी अंदर होल करवा, लाकणा मों होल करवा, वायर गेज, आपणे चे आगड़ वात करीने वायर गेज नी, के अलग-अलग प्रकाना वायर गेज चे, इद वायर गेज नू मेजरमेट माटे चे, मोटर रिवैंडिंग करता होए, एलोकों ने अनो सवती वदारे पड़तो उप्योग थता होए चे, कानस चे, बराबर कानस नो उप्योग घसवा माटे थाए चे, के कोई लाकडू होए, के प्लास्टीक होए, दरोके आपने पीवीसी नो पाइप काप कटिंग करवा मावे चे, उपनी सर्फेस ने रफ अथाईगियो देने स्मूथ करवा माटे कानस नो उप्योग थाए चे, आजे चे ही पाइप वाइस चे, के धरोके पाइप नी फिटिंग होए, आयन ना प्लाइप नी, तो इपाइप ने कटिंग करवा मावे चे, बेंच वाइस चे, के कोई स्क्वेर टाइप होए ने आपने होल्ड करी ने काटिंग करवी हो तो, पाशी रोपंच, रोपंच नो उप्योग जाँ इलेक्रिकल ड्रिल ना होए, आने आपने सप्लाइप ना होए, आने दीवाल माँ होल पाडव होए, तो आ रोपंच नी मदथ ही आपने पाड़ी सक्याँ छियां, बराबाच एमा बदा घणा बदा उपकरणो छे, पाशी पोकर घोंचो, बराबार घोंचो एटले हैं के आभी रितनो होँचे, आपने होल पाड़ी ना आपने जे स्क्रू बेसाडवानू होए, तेनी जेगिया पहला सु करवानू, आना द्वारा एक नाना कड़ो पंच करवानू होँचे, आने पाशी स्क्रू बेसाडवानू होँचे, छिनी छे, तेनी चिजल के वामा आवेचे, आपने तामबाना जाड़ा तार होएके गेलिवनेज वायर वगेरेने कापवानू होँचे, बहुँ मोटा वायर होँचे, तो उप्योग थाएचे, नाना वायर मेन उप्योग न था तो, आत्यारे एना माटे पन घणा बदा उपकरणू आभी गया छे, फरसी छे, चिजल जेविच शे, बराबर छे, पाजी जा ए नियोन मीटर, नियोन टेस्टर, आपने जे इलेक्ट्रिकल टेस्टर जे कईएचे, तेने जी नियोन टेस्टर के वामावेचे, कांकि अनी अंदर जे वपरातो आ लेम पोई छे अंदर जे लाइट लगड़े छे ए नियोन लेम पोई छे एना काने आ टेस्टर नू नाम सो पड़ेलू छे नियोन टेस्टर पड़ेलू छे ना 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 स्कुरू नी फिटिंग करवा माटे आने फेज वायर आवे छे के नी छेडाने आटा पाडवा हुए अलग-अलग व्यास ना तो एनो उप्योग थतो हुए छे बची छे प्लम बोब एले के ओडम बो कही हैंची आपने यहाम दोरी थी लटकतो हुए छे तामें मित्रों जो होसे कंस्ट्रक्शन नो जे काम करता हुए के जे आपड़े लाइन आपड़े जे करी छे वर्टीकल छे के नहीं इने चेक करवा माटे हुए छे वर्टीकल लाइलो मा दीवालो उपर क्यारे आपने अलग-अलग डैमेंशन मा ना थिया यह एनू खास द्यान राखा माटे आन उप्योग था जे ओडम बो आपड़े केता हुए छे आम घणा अलग-अलग प्रकाना उपकरनो छे आने तुन उप्योग छे ती आ टेबल मा आपेलो छे टेबल नमबर 1.7 मा तो ध्यान ती आ टेबल ने निहाड जो अने समझ जो कांके मारा मत मुझव तमें आ बद्धा प्रकाना साधनों छे तमें निहाड जासे आने समझ जासे कदाज कोई खायाल न पड़तो होए तो मने जरूरती जणाव जो तो हुँ तमने एनी डिटेल माहिती पनापी देश वीडियो ने पोस करी आने सांती थी आनो उप्योग सावचे ती कईकी राखवानी छे तेना विशे निहाडवानू छे वधारे माहिती माटे पोस करी देजो वीडियो ने टाइम नबाग गरता हुँ आगर जोँशू सांतिय दी जोवा माटे मीटियो वो वीडियो ने पोस करी देजो ओके मीत्रो तो अतियार सुधी आपड़े सुझ हो यूँ के कही कही प्रकानी एसेसरीज यूप रहे चे के वा साधनों नो उप्योग करवा थी आपड़े एसेसरीज नी फिटिंग करी सक्सूँ वायर नी फिटिंग करी सक्सूँ हवे पची ना लेक्चर नी अंदर आपड़े घनी बदी वायरिंग ना कनेक्सनों विखे भणवानू छे दा झाल झाल